देश की राजधानी दिल्ली में मंकीपॉक्स का पहला मामला सामने आया है। आधिकारिक सूत्रों ने कहा है कि राजधानी दिल्ली में 34 साल का एक शख्स मंकीपॉक्स वायरस से संक्रमित पाया गया है। हालांकि शख्स का कोई ट्रेवल हिस्ट्री नहीं है। इसके साथ ही भारत में अब इस बीमारी से संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़कर चार हो गई है। इसको लेकर दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट किया है और लिखा है कि दिल्ली में मंकीपॉक्स का पहला मरीज स्थिर है और ठीक हो रहा है। साथ ही लिखा कि हमने एलएनजेपी में अलग आइसोलेशन वार्ड बनाया है। हमारी सबसे अच्छी टीम दिल्ली वासियों में मंकीपॉक्स फैलने से रोकने के लिए लगी हुई है।